कोरोना काल में लॉकडाउन के कारण ढेरों युवा बेरोजगार हो गए। इसी बीच वर्क फ्रॉम होम का चलन बढ़ा। आजकल ढेरों बेरोजगार युवा रोजगार के लिए और रोजगार वाले अतिरिक्त आमदनी के लिए वर्क फ्रॉम होम के लिए पार्ट टाइम विकल्प तलाश रहे हैं। ठगों को इसकी खबर लग गई है और नतीजा यह है कि बिहार सहित देश के तमाम राज्यों और शहरों के युवा लगातार ठगी और ब्लैकमेलिंग का शिकार हो रहे हैं। इन युवाओं को एक दिन पार्ट टाइम जॉब के लिए कॉल आई थी और अब वही कॉल उनके जी का जंजाल बन गई है। आपको भी ऐसे खतरे से बचे रहना है तो ये रिपोर्ट ज़रूर देखनी चाहिए। फुल टाइम या पार्ट टाइम जॉब खोज रहे युवाओं को एक अनजान नंबर से फ़ोन आता है। फ़ोन करने वाला पूछता है कि क्या आप घर बैठे वर्क फ्रॉम होम से कुछ पैसे कमाना चाहते हैं, या फिर कई बार ऐसा भी कहा जाता है कि फलाना जॉब सर्च वेबसाइट पर आपके रिज्यूमे के आधार पर आपका सिलेक्शन हो गया है। कॉल करने वाला बताता है कि आप घर बैठे लैपटॉप या कंप्यूटर पर काम करते हुए केवल एक हफ्ते में ही तीस हज़ार रुपये तक जमा कर सकते हैं। इसके लिए आपको बस 600 रिज्यूमे को फिल करना होगा। कई बार ऐसे ठग कैप्चा फिलिंग का भी काम भी बताते हैं। उनके बातचीत का अंदाज ऐसा होता है कि सामने वाले को लगता है कि यह तो बेहद आसान काम है। ठग युवाओं को बताते हैं कि इस जॉब के लिए उन्हें ना तो एक रुपया खर्च करना है और ना ही कहीं जाने की ज़रूरत है। केवल एक ईमेल आईडी और एक पहचान पत्र उपलब्ध कराते ही जॉब के लिए रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। इसके बाद आपको एक वेबसाइट का एड्रेस, यूज़र आईडी और पासवर्ड दे दिया जाएगा। इसी वेबसाइट पर आपको 600 रिज्यूमे दिए जाएंगे। वेबसाइट पर एक साथ दो विंडो खुलेंगी। एक विंडो में आपको वह रिज्यूमे दिखाई देगा जिसे तैयार करना है। दूसरी विंडो में दिए गए फॉर्मेट में रिज्यूमे से डाटा कॉपी करते हुए फिल करना होगा। नौकरी और पार्ट टाइम जॉब के नाम पर ठगी करने वाले इन गिरोहों को एक बार अपने अपनी मेल आईडी और एक पहचान पत्र व्हाट्सएप या मेल के जरिए भेज दिया तो उसके बाद इन्हें और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती। इतना मिल जाने के बाद आप हाँ करें या ना, वे आपको बता देंगे कि आपका एग्रीमेंट हो गया है और कल से आपको काम शुरू कर देना होगा। इसके बाद आपके पास दो विकल्प हैं। एक, या तो कि आप काम शुरू कर दें जैसा कि ज़्यादातर लोग करते हैं, और दूसरा यह कि आप मना कर दें। दोनों ही स्थितियों में आपके लिए नतीजा एक ही रहेगा। ठग की ओर से आपको भेजे गए एग्रीमेंट की कॉपी के आठवें दिन से डराने और ब्लैकमेलिंग का धंधा शुरू हो जाता है। ठग आपको फ़ोन कर कहता है कि आप सात दिन में काम पूरा नहीं कर पाए, इसके चलते कंपनी को काफ़ी नुकसान हुआ है। अब आपको एग्रीमेंट की शर्त के मुताबिक छः हज़ार से पैंतीस से चालीस हजार रुपए तक हर्जाना देना होगा। अलग अलग ठगों ने अलग अलग रेट फिक्स कर रखा है। इसके लिए वे आपको फ़ोन करेंगे, किसी वकील के जरिए फ़ोन कराएंगे, आपको मैसेज भेजेंगे और ईमेल पर लीगल नोटिस जैसा भी कुछ भेजेंगे। कहा जाता है कि रुपए शाम तक नहीं देने पर प्राथमिकी दर्ज करा दी जाएगी। के बाद सूरत कोर्ट में आकर मुकदमे के खर्च के साथ ही पूरा हर्जाना देना होगा। कई बार तो ठग मुकदमे का नंबर और अगली तारीख पर उपस्थित होने का फर्जी नोटिस तक भेज देते हैं। यह पूरी साजिश इतनी गहरी है कि ज़्यादातर लोग डर कर खुद ही ठग के खाते में रुपए भेज देते हैं। आपको क्या लगता है कि जिस आदमी ने एक हफ्ते में उस ठग का मुश्किल टास्क पूरा कर लिया उसे ढेरों रुपए मिलेंगे? अगर आप ऐसा सोचते हैं तो यह गलत है। ठग आपको बताएगा कि आपने जो काम किया है उसमें काफ़ी गलतियां हैं, इसके चलते काफ़ी नुकसान हो गया है। एग्रीमेंट के मुताबिक आप दस फीसदी से अधिक गलतियां नहीं कर सकते हैं। अब आपको हर्जाना देना होगा। मेल, मैसेज और कॉल का सिलसिला ठीक पहले की तरह ही इनके साथ भी होता है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।